स्टूडेंट्स आज हम करेंगे पेस नमबर तीस में अभ्यास प्रस्ट पहला रंगीन वर्ण पर एकी मात्रा लगाकर शही सब्द बनाईए ठीक तो रंगीन वर्ण क्या है खो खो पे अगर हम एकी मात्रा लगाएंगे तो क्या हुझाएगा हमारा खो खो पे एकी मात्रा त खेट ठीक है फिर नो नो रंगीन वर्ण है तो नो में हम एक की मातर लगाएंगे तो नो में एक की मातरा वो फिर लो लो पे आ की मातरा नेवला क्या बनेगा नेवला ठीक है फिर दो दो हमारा रंगीन वर्ण है दो पे हम एक की मातर लगाएंगे तो क्या बनेगा मो, फिर हो, हो पे आ की मात्रा, दो, दो पे एकी मात्रा, फिर वो, क्या हो गया, महादेव, क्या बनेगा, महादेव, तो हम क्या लिखेंगे, महादेव, ठीक है, फिर ठो, ठो है हमारा रंगी इनवर्ण, ठीक, ठो पे हम एकी मात्रा लगाएंगे, लो, लो पे आ की मात्रा, क्याल केंगे हम ठेला, फिर हो हो हमारा रंगी इन वर्ण है, तो हो पे हम एकी मातर लगाएंगे, सो हो पे एकी मातरा, लो लो पे बड़ी एकी मातरा, क्या बनेगा सहेली, हम क्याल केंगे सहेली, फिर हो हमारा रंगी इन वर्ण है, रो पे हम एकी मातर लगाएंगे, तो क्या क्या दिखेंगे हम यह आपे परेशान ठीक है प्रश्ण नमबर दो है चित्र पहचानकर्म के नाम पूरी कीजिए यह क्या है शेर तो हम क्या लिखेंगे शेर यह केला केला क्या लिखेंगे केला और यह किसका चित्र है मेले का हम क्या लिखेंगे मेला ठीक है फिल है चित्रो को शब्दों से मिलाएं केले केले को केले से मिलाएंगे मैडग को मैडग के चित्र से मिलाएंगे फिर है बेलन बेलन को मेलन के चित्र से मिलाएंगे और सपेरा को सपेरे के चित्र से मिलाएंगे ठीक है प्रश्न नमबर चार है चित्र देखकर वाग के पूरे कीजिए ठीक ह हमें करना है चित्रों को देख बाख के पूरे गन्य है यह किसका चित्र है रेल तो हमें अपर कह लिखेंगे रेल धीरे धीरे आई ठीक है क्या लिखेंगे हम रेल रॉर रॉपडे एकी मात्रा लो रेल ठीक फिर है यह किसका चित्र है सपेरेगा तो आपके लिए सो पॉप आपे एकी मात्रा फिर रॉप आपे एकी मात्रा सपेरे यह लिखेंगे सपेरे में कर्तब दिखाए ठीक है